भूपेंद्र सिंह हुड्डा द्वारा जो रोजगार दिया गया उस पर अक्सर उंगलियां उठी कि उन्होंने एक जो क्षेत्र उसका था जाट बहुल्य, वहाँ पर नौकरियाँ बांटी और वो भी जाट बिरादरी के ज़्यादातर उसमें जो है युवा नौकरी लगे। नौकरी को पता नहीं चलता था कि कब नौकरी बढ़ गई। इस सरकार ये कहती है कि हमारी सरकार में फॉर्म निकलते हैं, एग्जाम्स होते हैं, लेकिन हुड्डा सरकार में कभी एग्जाम नाम की कोई चीज़ होती नहीं।
भाजपा का सुपड़ा साफ हो गया ना।
कह रहे हैं सरकार Congress की बनेगी, Congress का समय है। लोकसभा चुनाव में एक भी विधानसभा में Congress नहीं जीती। काफ़ी कैंडिडेट Panipat ग्रामीण में Congress से टिकट मांग रहे हैं, आपको Congress क्यों टिकट दे? आप ऐसी क्या दावेदारी, आपके पास ऐसा क्या है?
पूरे दावे के साथ ये कह सकता हूँ कि जनता के प्यार में मैं एक नंबर पर हूँ।
टिकट अगर नहीं मिलती है तो क्या आज आप उम्मीदवार के तौर पर भी चुनाव लड़ने की आप सोचते हैं? पिछले समय आपने आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर ली थी, फिर आप वापस Congress में आ गए। क्या हुड्डा साहब से कोई बातचीत हुई थी कि आप जाइए तैयारी कीजिए, आगे हम आपका भविष्य तय करते हैं? यहाँ से एक जेजेपी के प्रत्याशी हुआ करते थे, आज वो समालखा से तैयारी कर रहे हैं। तो क्या अगर आपको टिकट मिलती है उसका कोई फ़ायदा मिलेगा कि आपके जो गांव के वोट जो डिवाइड हो जाते थे वो उसका सीधा असर आपका पड़ेगा?
जहाँ तक लोगों के प्यार की बात है, मेरी सेहत पर उसका कोई असर नहीं है।
आप पूर्व में मंत्री रहे हैं, लेकिन कमांडो लेकर आप भी चल रहे हैं आजकल। गाड़ियों में सायरन आपके लगे रहते हैं, जब भीड़ में जाती हैं गाड़ियां तो बड़ा वो सायरन बजता है। लोग कहते हैं कि तो अभी से मंत्री की फीलिंग ले रहे हैं। हरियाणा विधानसभा 2024 के चुनाव में अब समय जो है लगातार घटता जा रहा है। टिकट मांग रहे दावेदार लगातार चुनावी मैदान में हैं और गांव-गांव जाकर, कॉलोनियों कॉलोनियों में जाकर अपना प्रचार प्रसार कर रहे हैं और अपनी टिकट की दावेदारी पेश कर रहे हैं। हाईकमान को ये बता रहे हैं कि उनकी तैयारी फुल है, आप टिकट दीजिए, चुनाव आपको जीत कर हम देंगे। इस वक्त हमारे साथ Panipat विधानसभा ग्रामीण विधानसभा से बिजेंद्र उर्फ बिल्लू हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम खास बातचीत करेंगे। बिजेंद्र उर्फ बिल्लू पूर्व में बंसीलाल की सरकार में मंत्री भी रहे हैं और अब Panipat ग्रामीण विधानसभा सीट से टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। इससे पहले इन्होंने कार्यक्रम, जिस जगह आज हम इंटरव्यू कर रहे हैं, यहाँ पर एक ज़बरदस्त प्रोग्राम किया था और दीपेंद्र हुड्डा यहाँ पर पहुँचे थे और अपनी जो है ताकत उनके सामने उन्होंने पेश की थी और अब लगातार जो है जनसंपर्क अभियान कर रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं। बिजेंद्र उर्फ बिल्लू से हम बातचीत करेंगे। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका पंजाब केसरी में। सबसे पहले हम आपसे यही जानना चाहेंगे किस प्रकार की तैयारी आपकी चल रही है, लगातार आप लोगों के बीच में जा रहे हैं, रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है, Congress पर लोग जो है विश्वास कर रहे हैं और उससे भी बड़ी बात आपको कैसा रिस्पॉन्स दे रहे हैं?
सबसे पहले तो आप मेरे इंटरव्यू लेने के लिए आए, आपका धन्यवाद, और जो आपके दर्शक हैं उन सबको मेरी नमस्कार। जो बात आपने पूछ ली, मैं राजनीति के क्षेत्र में तीस साल से हूँ और तीस साल से जो लोगों का समर्थन और जो सहयोग अब वर्तमान में जो Congress पार्टी को मिल रहा है, मैं समझता हूँ कि एक तरफी सरकार Congress पार्टी की बनेगी।
जहाँ तक ये जो हालात अब नज़र आ रहे हैं, इनका सिर्फ एक ही कारण है, भाजपा की विफलता। और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो पूर्व मुख्यमंत्री और हमारे नेता भी हैं, उनकी जो कार्यशैली दस साल इस प्रदेश में रही, उसको लोग आज याद करते हैं। और छत्तीस बरादरी इस बात को मानती है कि जितना विकास, नौजवानों को रोजगार, सौ सौ गज के प्लॉट, जो कि गरीब आदमी के लिए मैं समझता हूँ कि उसका जीवन स्टार्ट वहीं से होता है कि एक आदमी गरीब व्यक्ति को दस गज प्लॉट ज़मीन लेना भी बहुत मुश्किल है। तो हुड्डा साहब हरियाणा में नहीं, देश में पहले मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने ऐसी स्कीम शुरू की और उसका फ़ायदा लगभग चार लाख लोगों ने तो उसी टाइम उठाया। और अब भी वो इस बात को मानते हैं लोग कि जिस दिन चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा आएंगे, और हुड्डा साहब भी इस बात को कहते हैं कि वही स्कीम सौ गज के प्लॉट देने की हम शुरू करेंगे। तो ऐसी ऐसी बहुत सारी स्कीमें गरीब के लिए, किसान के लिए, जहाँ तक रोज़गार की बात है, हुड्डा साहब के टाइम में बच्चों को रोज़गार बहुत मिला। जो आज के हालात हैं, आप भी हर रोज़ देखते हो कितने नौजवानों की इच्छा है कि हम विदेश जाएं, चाहे उनके पेरेंट्स के पास कोई पैसा है ना है, वो भेज सकते हैं नहीं भेज सकते, लेकिन इसका सिर्फ एक कारण बेरोज़गारी, कि बच्चे पढ़े लिख गए, माँ बाप ने इतना उनको पढ़ाया, उसके बाद रोटी रोजी का लाले पड़ गए। तो इसका भी एकमात्र कारण यही है कि जो भाजपा ने दस साल की सरकार में जो बच्चों को रोज़गार ना देने का काम किया, ये एकमात्र कारण है कि आज Congress पार्टी को लोग पसंद कर रहे हैं और भाजपा को हटाने की कोशिश कर रहे हैं।
रोजगार की आप बात कर रहे हैं, बीजेपी कहती है कि हम बिना पर्ची और खर्ची के जो है लोगों को रोजगार दे रहे हैं।
ये तो सिर्फ एक झूठ बोलने वाली बात है। अगर ऐसा रोज़गार ये देते तो जो मैंने आपको बताया कि नौजवान आज विदेश में जाने के लिए भगदड़ मची हुई है, तो ये किसका, कौन मालिक है? इस बात की सेंट परसेंट जिम्मेवार भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश की सरकार भी है और केंद्र की सरकार भी है। दो हज़ार चौदह में जब इस देश में भी बीजेपी की सरकार बनी तो आपको ध्यान होगा कि हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री जी जिस प्रदेश में भी गए, उन्होंने एक ही बात कही कि मैं हर साल दो करोड़ नौजवानों को रोज़गार दूंगा। अगर इस तरीके से ये केंद्र की सरकार और हरियाणा प्रदेश की सरकार भी बच्चों को रोज़गार देती तो ये हालात ना होते।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा द्वारा जो रोजगार दिया गया उस पर अक्सर उंगलियां उठी कि उन्होंने एक जो क्षेत्र उसका था जाट बहुल्य, वहाँ पर नौकरियां बांटी और वो भी जाट बिरादरी की ज़्यादातर उसमें जो है युवा नौकरी लगे, नौकरी को पता नहीं चलता था कि कब नौकरी बट गई। इस सरकार ये कहती है कि हमारी सरकार में फॉर्म निकलते हैं, एग्ज़ाम्स होते हैं, लेकिन हुड्डा सरकार में कभी एग्ज़ाम नाम की कोई चीज़ होती नहीं थी।
सब कुछ होता था, एग्ज़ाम भी होते थे, इंटरव्यू होता था, लेकिन जो लोग ऐसा आरोप लगाते हैं उनके पास कहने के लिए कुछ बचा नहीं। वो सिर्फ ये कह करके कोशिश करते हैं कहने की कि भाई उन्होंने अपना क्षेत्रवाद फैलाया। क्षेत्रवाद कहाँ फैलाया? हमारे इलाके के बहुत सारे लोग लगे, गस्टेड पोस्टों पर लगे, एच सी एस अधिकारी लगे, तो ये सब उनकी देन है। इसमें क्षेत्रवाद कहाँ है? सारा हरियाणा
लोग Congress की बात कर रहे हैं, आप क्या लगता है कि एंटी इनकम्बेंसी आपको लग रही है या लोग जो है अब बदलाव चाहते हैं या अब Congress को लोग पसंद कर रहे हैं, बीजेपी के कामों से दुखी हैं, आपको क्या लगता है?
बीजेपी ने तो कोई दस साल काम किया ही नहीं। जो हमारे ग्रामीण हल्के की हालात है, मैं देखता हूँ हर रोज़ हम कॉलोनियों में जाते हैं, कोई भी गली पक्की नहीं, किसी में पानी की निकासी नहीं, पीने का पानी नहीं। इसके साथ साथ दूसरी तरफ आप देखोगे कि हर कॉलोनी में वो चीज़ें जो सभी की ज़रूरत है, ना कोई लाइब्रेरी, ना कोई डिस्पेंसरी, ना कोई पार्क। और तो और जब जीवन के लास्ट अक्षर में जहाँ जाना पड़ता है, किसी भी कॉलोनी में ना कोई शमशान गृह है। तो ये है क्या? ये जिम्मेवारी बनती है भारतीय जनता पार्टी की सरकार की कि इन हालात में इन लोगों का जीवन तो आपने नरक बना दिया। मैं ये समझता हूँ कि आने वाले समय में जब Congress पार्टी की सरकार होगी तो ये ऐसी ऐसी समस्याएं जो कि सामूहिक समस्या है, ना कोई कम्युनिटी सेंटर। अगर कोई भी कॉलोनी काटता है तो उस समय वो सारे सब्ज बाग लोगों को दिखाता है, यहाँ पर स्कूल बनेगा, यहाँ पार्क बनेगी, यहाँ डिस्पेंसरी बनेगी, इस तरह की सभी चीज़ों को बता करके वो प्लॉट बेच जाते हैं। लेकिन बाद में ऐसा कुछ भी नहीं मिलता कि जिससे लोग उस सुविधा का फ़ायदा उठाएं। ये जिम्मेवारी सबसे पहले सरकार की बनती है कि जिन चीज़ों को कह करके लोगों ने अपने प्लॉटों को उस समय बेच दिया, तो ये चीज़ें क्यों नहीं मिली? तो इससे लोग फंस जाते हैं। दूसरा, रजिस्ट्री की इतनी भारी समस्या है कि हर व्यक्ति चिल्ला रहा है कि भाई हमने अगर किसी प्लॉट की रजिस्ट्री करानी है तो वो दो नंबर में होगी। वो दो नंबर, आज भाजपा का सही नाम पूछो तो भाजपा है ही दो नंबर पार्टी। इनके इस कार्यकाल में सारे काम दो नंबर से ही हो रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ जिस दिन हुड्डा साहब प्रदेश के मुख्यमंत्री अब दोबारा आने वाले समय में बनेंगे, सब काम एक नंबर के ही होंगे।
महिपाल ढांडा को दो बार विधायक जो है जनता ने चुना, फिर सरकार ने उनका प्रमोशन कर दिया, मंत्री उनको बना दिया, अब फिर दावेदारी पेश कर रहे हैं। Congress के अस्सी कैंडिडेट टिकट मांग रहे हैं और अकेले महिपाल ढांडा उनके सामने प्रतिद्वंदी हैं।
भाजपा का सुपड़ा साफ हो गया ना, वहाँ टिकट मांगने वाला है ही नहीं। किस पार्टी का टिकट लोग ज़्यादा मांगते हैं कि जिस पार्टी की आने वाली सरकार हो, जिस पार्टी के नेताओं को लोग पसंद करते हो। तो आज एकमात्र पार्टी Congress पार्टी इस प्रदेश की है कि जिसको लोग भी पसंद करते हैं, जिसके नेता जैसे मैंने आपको बताया कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, उन्होंने दस साल मुख्यमंत्री जो रहे और प्रदेश की सेवा करी, उनको लोग पसंद करते हैं। आज वर्तमान में आपको ध्यान होगा कि अभी थोड़े दिन पहले हमारे आदरणीय सांसद चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा जी, जिन्होंने एक भाजपा से हरियाणा मांगे हिसाब अभियान की शुरुआत की और हमारे यहाँ भी वो होकर के गए, हमारे Panipat ग्रामीण विधानसभा में भी उन्होंने इस यात्रा को किया। तो आपको ये लगता होगा कि उस दिन जितना समर्थन, जितना सहयोग और जितना प्यार, जितना जितनी भीड़ उमड़ करके आई, उसका एकमात्र कारण यही है कि लोगों की आज पसंद है Congress पार्टी और बीजेपी से लोग छक चुके हैं।
इतनी भीड़ आई और आगे अब कह रहे हैं सरकार Congress की बनेगी, Congress का समय है। लोकसभा चुनाव में एक भी विधानसभा में Congress नहीं जीती।
हमारे Panipat जिले की बात करते हैं, वो भी कोई कारण था, लेकिन मैं आपको करनाल लोकसभा की एक बात याद कराना चाहूँगा कि पिछली बार जब चुनाव हुआ और यहाँ से जो भाजपा का और Congress के उम्मीदवार का जो जो डिफरेंस रहा वो मैं समझता हूँ छः लाख से ज़्यादा था, लेकिन इस बार वो डिफरेंस दो लाख से ज़्यादा रहा। तो इससे भी तो ये लगता है कि अब Congress की तरफ रुझान भाजपा की बजाय लोगों का ज़्यादा है, नहीं तो ये रुझान जहाँ कम हुआ वहाँ बढ़ भी सकता था, ये फ़र्क ज़्यादा हो सकता था। इस बात को भी आप मान के चलो कि ये ठीक है रिजल्ट ये आए हैं, लेकिन विधानसभा में और लोकसभा के चुनाव में जनता की जो सोच है मैं समझता हूँ उसमें भी कोई ना कोई फ़र्क है।
आप पूर्व में मंत्री रहे हैं, जो बीजेपी की सरकार हम देखते हैं अधिकारियों में खौफ नहीं है सरकार का। काम जो है लोग कहते हैं कि सिफारिश मरवाते हैं, बावजूद उसके भी काम होते नहीं हैं। बड़े परेशान हैं लोग, छोटी छोटी family ID, ration card, pension, ये समस्याएं लोगों को परेशान कर रही हैं।
इन्होंने इस प्रदेश को टेस्टर प्रदेश बना दिया। ये पोर्टल, ये आईडी, मैं समझता हूँ कि हरियाणा प्रदेश के अलावा कहीं भी किसी प्रदेश में ऐसी बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो मुख्यमंत्री रहे खट्टर साहब, जो कि सैनी साहब से पहले मुख्यमंत्री थे, उन्होंने हर चीज़ को ले आकर के हरियाणा प्रदेश में टेस्ट लिया और इस टेस्ट के कारण आज प्रदेश की जनता परेशान है। जहाँ तक आपने काम की बात कही कि भाई यहाँ विकास नहीं हुआ और नहीं, ये इनको तो पता ही नहीं है। एक देखो कि एक प्रजातंत्र में एक गाड़ी के दो पहिए जैसे होते हैं, सरकार और प्रशासन एक गाड़ी के दो पहियों की तरह है। अगर गाड़ी इम्बैलेंस होगी तो काम चलेगा नहीं। तो सरकार को ये पता होना चाहिए कि प्रशासन से काम कैसे लिया जाएगा। अगर आप सभी को कोई बेईमान समझ करके या उनको अयोग्य समझ करके बात करोगे, जबकि बीजेपी के नेताओं को खुद पता नहीं है कि काम कैसे होता है और कैसे उसको करना है। मैंने भी एज मंत्री रहते हुए ऐसी बात जो मैंने समझी है और जो उस समय के मुख्यमंत्री थे उनसे जो मैंने सीखा है ये है कि इस प्रजातंत्र में अगर सरकार जिनकी है, एमएलए, मंत्री, मुख्यमंत्री जो हैं, अगर उनके पास सेल्फ कॉम्पिटेंसी नहीं है, अगर वो उस कुर्सी की गरिमा रखने में कहीं नाकाम है, तो मैं समझता हूँ कि इस प्रशासन पर कंट्रोल बिल्कुल नहीं रहेगा। और ये एकमात्र कारण था, चाहे जो बंसीलाल चीफ मिनिस्टर थे और चाहे जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा इस प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, कि वो एक कॉम्पिटेंट चीफ मिनिस्टर हैं और इसीलिए प्रशासन ने भी पूरा जनता का काम किया और आने वाले समय भी जनता का काम पूरा उनके नेतृत्व में होगा।
काफ़ी कैंडिडेट Panipat ग्रामीण में Congress से टिकट मांग रहे हैं, आपको Congress क्यों टिकट दे? आप ऐसी क्या दावेदारी, आपके पास ऐसा क्या है?
राजनीति में दो तरह के लोग हैं, एक फुल टाइम है, एक पार्ट टाइम है। मैं समझता हूँ आप समझ गए होंगे पार्ट टाइम क्या होता है और फुल टाइम क्या होता है। मैं चौबीस घंटे सातों दिन इस इलाके की जनता के लिए तत्पर रहता हूँ। अगर किसी की छोटी से छोटी समस्या भी है तो मैं समझता हूँ कि उसको हल कराने में मैं एक मिनट नहीं लगाता। इस बात को बताने का मेरा मकसद क्या है कि जैसे मैंने बताया कि मैं उन्नीस सौ चौरानवे से राजनीति में हूँ, इस तीस साल के कार्यकाल में जितना व्यक्तिगत संपर्क और जितना लोगों का प्यार मेरे साथ है, मैं समझता हूँ कि अगर कोई नया व्यक्ति राजनीति में आता है या कोई पार्ट टाइम राजनीति में है, उनके साथ जनता का उतना प्यार हो नहीं सकता। इसलिए मुझे अपने ऊपर पूरा विश्वास है कि आज तक मैंने जब भी कोई चुनाव लड़ा या मैं छियानवे विधायक भी बना, ये इसी का एक परिणाम है कि लोगों ने मुझे अपना आशीर्वाद दिया और मैं उसी को बराबर रखते हुए आज पूरे दावे के साथ ये कह सकता हूँ कि जनता के प्यार में मैं एक नंबर पर हूँ।
टिकट अगर नहीं मिलती है तो क्या आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर भी चुनाव लड़ने की आप सोचते हैं?
ये क्वेश्चन करने की आज ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो भविष्य के गर्भ में है उसका मैं आज क्या जवाब दूँ। लेकिन मैं एक बात कह सकता हूँ कि मैं राजनीति में जो तीस साल से हूँ उसका सिर्फ सबसे पहला कारण ये है कि मैंने हमेशा सकारात्मक राजनीति की। किसी काम करने के लिए या किसी के लिए उसकी समस्या में उसका हल कराने के लिए जब भी मैंने कोई कदम उठाया तो ये सोच कर उठाया कि हम इस बंदे की समस्या को दूर कराएंगे। और वही बात इस राजनीति में मेरे लिए भी है, वही टिकट सभी चीज़ों के लिए वही है कि अगर आप कदम उठाने से पहले उसके लिए कोई नेगेटिविटी अपने दिल में ले आओगे तो काम कैसे चलेगा। मैंने कोई भी काम आज तक ज़िंदगी में कोई नेगेटिविटी के साथ नहीं किया, हमेशा पॉजिटिविटी के साथ करता हूँ, चाहे वो जनता का काम है चाहे पार्टी का काम है। संगठन में मैं प्रदेश में उपाध्यक्ष रहा, प्रदेश सचिव रहा, प्रदेश प्रवक्ता रहा, प्रदेश का मिनिस्टर भी रहा, एमएलए लोगों ने मुझे बनाया। तो हर समय मैंने जिस पद पर भी जब कोई जिम्मेवारी पार्टी ने दी उसको पूरी तरह से निभाया और इस सोच के साथ काम किया कि हमारे इलाके का जितना भला मेरे से, चाहे मैं कुर्सी पे हूँ या नहीं हूँ, जो हो सकता है उसको चौबीस घंटे सातों दिन करूँगा।
बिजेंद्र बिल्लू राजनीति के अलावा कोई बिजनेस भी करते हैं? आमतौर पर देखने को मिलता है जब कोई विधायक बन जाता है या राजनीति में अच्छा खासा नाम कमा लेता है, वो साथ के साथ अपना बिजनेस भी सेट कर लेता है या कोई और काम जोड़ लेता है, कोई हैचरी खोल लेता है, कोई और तरह की फैक्ट्रियाँ खोल लेता है। तो क्या आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं? आपका क्या है एट प्रेजेंट?
जहाँ मैं बैठा हूँ ये मेरे पिताजी की ज़मीन है, सामने मेरा सिवा गांव है। अगर मेरा कोई व्यापार होता तो मैं आपको यहाँ खेत में ना मिलता। मेरा एकमात्र काम और एकमात्र जनसेवा सिर्फ जनता के काम आना है। और इसलिए मैंने आपको कहा है कि मेरा इसके अलावा कोई और काम ही नहीं है। मैं फुल टाइम राजनीति में हूँ, पार्ट टाइम नहीं हूँ। जो क्वेश्चन आपने किया भाई आपका बिजनेस है या लोग बिजनेस में रहते हुए राजनीति करते हैं, तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि वो भी जनता के साथ एक धोखा है।
क्योंकि जो व्यक्ति अपना खुद का काम अगर उसने किया है तो कहीं ना कहीं उसको भी प्रायोरिटी देगा, क्योंकि वो उसका वो भी खुद का काम है। लेकिन मेरी प्रायोरिटी, मेरा काम चौबीस घंटे सातों दिन जनता के लिए है और मेरी कोशिश है कि जब तक मेरा जीवन है मैं जन सेवा में लगा रहूँगा, ऐसा मैं पूरे विश्वास से कह सकता हूँ।
पिछले समय आपने आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर ली थी, फिर आप वापस Congress में आ गए। क्या हुड्डा साहब से कोई बातचीत हुई थी कि आप जाइए तैयारी कीजिए, आगे हम आपका भविष्य तय करते हैं, टिकट टिकट के बारे में कोई आपकी चर्चा हुई थी?
जब हुड्डा साहब से मेरी बात हुई, मेरी पसंद है हुड्डा साहब, और सबसे पहला मेरा अब टारगेट भी यही है कि इस प्रदेश में हम Congress पार्टी की सरकार बनाएं और Congress पार्टी की सरकार बनाने के लिए मेरे भी और मेरे अलावा भी प्रदेश की जनता भी ये चाहती है कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा दोबारा फिर इस प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। तो मेरा इस राजनीति में या जो क्वेश्चन आपने किया अभी हुड्डा साहब से कोई बात हुई है नहीं हुई है, मेरी ये बात हुई है कि सबसे पहला मेरा उद्देश्य है कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा इस प्रदेश के मुख्यमंत्री बने और उस उस कामयाबी के लिए मेरे से राजनीति में जो मेरे से बन पाएगा या जो मैं सारा दिन जनता के बीच में रह करके एक प्रचार करता हूँ, सबसे पहली प्रायोरिटी चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा को मुख्यमंत्री बनाना। और दूसरा मैं समझता हूँ कि हमारे इलाके से भी ऐसे प्रतिनिधि को चुना जाए कि जो हुड्डा साहब की ताकत बढ़ाने का भी काम करे और अपने इलाके का विकास भी करा सके, ऐसी मेरी सोच है।
ये आपके Congress के नेता कहते हैं कि ये जाटों की सीट मानी जाती है Panipat ग्रामीण, आप भी जाट हैं, और क्या लगता है कि यहाँ से एक जेजेपी के प्रत्याशी हुआ करते थे, आज वो समालखा से तैयारी कर रहे हैं, तो क्या अगर आपको टिकट मिलती है उसका कोई फ़ायदा मिलेगा कि आपके जो गांव के वोट जो डिवाइड हो जाते थे वो उसका सीधा असर आप पर पड़ेगा?
जहाँ तक लोगों के प्यार की बात है, मेरी सेहत पर उसका कोई असर नहीं है। मैं आपको याद कराना चाहता हूँ, उन्नीस सौ छियानवे में जब मैंने चुनाव लड़ा तो उस समय जो जेजेपी की बात आपने की, वो लोग उन्नीस सौ छियानवे में चौधरी देवीलाल की पार्टी के उम्मीदवार थे और दो बार के सीटिंग विधायक थे और दो बार के सीटिंग विधायक होते हुए उनको टिकट चौधरी देवीलाल की पार्टी का मिला क्योंकि उस पार्टी के विधायक भी थे। मुझे चौधरी बंसीलाल ने जनता की आवाज़ पर टिकट दी और उस समय मेरे से सारे सीनियर भी थे। चौधरी सतबीर सिंह मलिक होते थे, उनके पास Congress का टिकट था, वो भी एक्स मिनिस्टर थे, एक्स मिनिस्टर Congress के थे, सीटिंग विधायक चौधरी देवीलाल पार्टी के थे और मैं उस समय पहला मेरा चुनाव था, चौधरी बंसीलाल की पार्टी का उम्मीदवार हरियाणा विकास पार्टी का था। तो जो बात आपने अभी मेरे से पूछ ली कि अभी आपको उस बात का कितना फ़र्क पड़ेगा कितना नहीं, उस समय हमारा घर एक गली में है, मुझे गांव के लोगों ने भी और इलाके के और हल्के के लोगों ने भी उस समय जीत कराई, और जिनकी बात आपने की वो हारे हैं। Congress का उम्मीदवार भी आ रहा है, चौधरी देवीलाल की पार्टी का भी आ रहा है। तो अब कोई यहाँ से लड़े जेजेपी या जेजेपी कहीं बाहर से लड़े, ये तो मैं समझता हूँ बीजेपी की अब चाल है। वो ये सोच रहे हैं एक एक सीट पर कैसे कैसे तुम जीत हासिल करो। या उनको पता है कि बिल्लू बहुत कॉम्पिटेंट और एक स्ट्रोंग क्लेमेंट है, और अगर मुझे पार्टी जैसे मौका मुझे उम्मीद है देगी, तो उसको पता है कि यहाँ तेरी वोट अब चुनाव हुआ, जिस जेजेपी वाले के लिए आपने बात कही, उसको हमारे गांव में 423 या 433 वोट कुल लोकसभा में मिले और 2600 के करीब टोटल वोट सारी लोकसभा में मिले। तो वो तो वो स्टेप तो या जेजेपी तो अब ऐसी पार्टी है, वो प्रदेश में लड़े, विधानसभा में लड़े, ग्रामीण से लड़े, समालखा से लड़े, रिजल्ट वही आएगा जो अब लोकसभा में आया था।
आपके गांव के एक और नेता हैं, वो भी टिकट मांग रहे Congress से। वो कहते हैं कि हाल ही में जो Congress में शामिल हुए हैं उनको अगर टिकट दे दिया तो वो बगावत कर देंगे। वो अगर Congress के किसी वरिष्ठ नेता को टिकट मिलता तो वो साथ में जा सकते हैं, अगर किसी बाहरी को टिकट दिया तो फिर वो बगावत करेंगे और जो चुनाव लोकसभा चुनाव में हाल हुआ था वैसा कुछ होगा।
हम्म, हम्म। बारी की बात चलो ठीक है उनकी, क्योंकि बारी के हिसाब से दो तीन बार जो रिजल्ट आए कहीं ना कहीं वो भी एक पॉइंट था। लेकिन जहाँ तक आपने ये क्वेश्चन मेरे से ही कर दिया, मैं ना तो बाहरी और ना मैं कोई नया, मैं राजनीति में पुराना भी हूँ और मेरा गांव सिवास जहाँ मेरा जन्म हुआ वो हमारे Panipat ग्रामीण हल्के का सबसे बड़ा गांव भी है। और मुझे इस बात का फ़ख्र है कि जब मुझे मौका पार्टी अगर भविष्य में जैसे मुझे उम्मीद है मिलेगा तो 36 बरादरी, हमारा गांव शिवागढ़ी बोलते हैं, शिवागढ़ी का लगभग 20,000 से ज़्यादा वोट है, तो ये 20,000 वोट तो मुझे मिलेगा ही। ये 20,000 के 20,000 मेरे लिए दिन रात वोट मांगने का काम भी करेंगे, ऐसा मेरा प्यार मेरे गांव में है।
जिस प्रकार से लोग कह रहे हैं, आप भी कह रहे हैं, कांग्रेसी नेता कह रहे हैं कि Congress की अच्छी खासी लहर अब की बार बन गई है, तो इस लहर में आपको क्या लगता है कि डोर टू डोर कैंपेन होना चाहिए, लोगों तक जाना चाहिए? लेकिन आपके एक नेता हैं, हमारी बातचीत हुई थी, वो कह रहे हैं कि उनका कद आज इतना बड़ा है कि डोर टू डोर करना वो अपने स्टैंडर्ड के लेवल के हिसाब से मानते नहीं हैं।
एकमात्र, एकमात्र इस Congress पार्टी के दो पूर्व मंत्री जिला Panipat में हैं। एक चौधरी बलबीर पाल सियाह हैं जो कि एक्स मिनिस्टर हैं, और मैं समझता हूँ कि फिजिकली प्रॉब्लम के कारण हो सकता है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव ना हो। और दूसरा मैं हूँ जो एक्स मिनिस्टर Panipat ज़िले से हूँ। जब मैं डोर टू डोर और पार्टी की ताकत बढ़ाने के लिए, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार Congress पार्टी की बनाने के लिए दिन रात डोर टू डोर जा सकता हूँ तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि इतना बढ़िया या इतना वरिष्ठ नेता हमारे इलाके में कौन है कि जो डोर टू डोर जाने में जिसको शर्म आती होगी। और अगर इस तरीके से डोर टू डोर लोगों से संपर्क करने में समर आती है शर्म, तो आने वाले चुनाव फिर वोट कैसे मांगेंगे? तो ये बात मुझे समझ नहीं आई कि ऐसा कौन है।
आप पूर्व में मंत्री रहे हैं, लेकिन कमांडो लेकर आप भी चल रहे हैं आजकल। गाड़ियों में सायरन आपके लगे रहते हैं, जब भीड़ में जाती हैं गाड़ियाँ तो बड़ा वो सायरन बजता है। लोग कहते हैं कि तो अभी से मंत्री की फीलिंग ले रहे हैं।
हम्म, मंत्री की फीलिंग नहीं ले रहे हम, एक्स मिनिस्टर तो हैं। जहाँ तक कमांडो की बात हुई, अगर कोई पैंट कमीज़ काला पहन ले, कोई जीन की पैंट पहन ले, वो तो सब लोगों का अपना पहनने का अधिकार है जी। मैं किसको ये कहूँगा अभी तू ऐसे कपड़े क्यों पहन रहे हैं? अब दिल करे किसी का जूते कोई से पहन ले, मैं खुद चप्पल पहन रहा हूँ, ये तो सबका व्यक्तिगत मामला है। लेकिन उनके कहीं चेहरे पर या कोई कपड़े भी ये थोड़ा लिखे आ गए ये सायरन बजाएगा या कमांडो है। आपका जो अपना अब तक स्टेटस रहा या जिस पोस्ट को आप जिस कद पे पद पे आप काम कर चुके, देखो वो तो फैक्ट है, वो तो सच्चाई है। जैसे मैंने आपको बताई कि अब मैं एक्स मिनिस्टर हूँ तो एक्स मिनिस्टर तो हूँ, लेकिन आने वाले समय के लिए हमारा संघर्ष जारी है। जैसे मैंने फरमाया कि भाई हम चाहते हैं कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री बने, और मैं नहीं चाहता, प्रदेश की जनता चाहती है। अगर उसमें हमें डोर टू डोर जाना पड़े, चाहे गली गली घूमना पड़े, जैसे मैं घूम भी रहा हूँ, मैंने बताया ना कि मैं फुल टाइम राजनीति में हूँ, वो फुल टाइम का मतलब यही है, चाहे हमें किसी को खेत में मिलना पड़े, किसी गली में मिलना पड़े, किसी के घर जा कर के मिलना पड़े। और ये पार्टी का हमारी का एक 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 अभी जो मैंने हिसाब हरियाणा मांगे हिसाब जो कार्यक्रम बताया आपको, वो जो दीपेंद्र सिंह हुड्डा जो यात्रा कर रहे हैं वो गली गली डोर टू डोर जाना ही तो है, पैदल यात्रा है वो। तो मतलब कहने का ये है कि हमें इस बात का कोई कम्प्लेक्स ना होना चाहिए, क्योंकि हम Congress पार्टी के कार्यकर्ता हैं और हमारे अंदर एक जुनून और जोश होना चाहिए कि भी पार्टी के संगठन को, पार्टी की ताकत को बढ़ाने में जितना हमारा योगदान हो सकता है हम करें और आने वाली सरकार Congress पार्टी के प्रदेश में बनाए।
पिछली दो तीन बार Congress इस विधानसभा से हार रही है सर, क्या कारण मानते हैं आप इसमें?
वो इसमें यही कारण है कि सिलेक्शन ऑफ कैंडिडेट में भी कोई ना कोई बात रही होगी, लेकिन उसके लिए हमारी पार्टी के नेता, हमारे नेता जैसे मैंने आपको बताया, बार बार इस बात को कहते हैं, हमारे प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदय भान भी कहते हैं, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी कहते हैं, हमारे प्रभारी आदरणीय दीपक बावरिया जी भी कहते हैं, और तो और हमारे वरिष्ठ नेता का लो या हमारे पुराने अध्यक्ष जो ऑल इंडिया Congress कमेटी के रहे श्री राहुल गांधी जी, वो भी इस बात को कहते हैं कि इस बार पार्टी उन लोगों को सिलेक्ट करेगी, उन लोगों को चुनाव लड़ाएगी, उन लोगों को चुनाव लड़ने का मौका देगी जो कि जनता के सर्वे में एक नंबर पर आएंगे। और इसलिए मुझे भी लगता है कि ये काम करना भी हमारे लिए ज़रूरी है। अगर हमें चुनाव लड़ने का हमारा मन है तो फिर ऐसा कम्प्लेक्स मैं समझता हूँ ठीक नहीं है।
क्या आपको वाकई ऐसा लगता है कि Congress पार्टी सर्वे के आधार पर टिकट देगी? मुझे तो ऐसा नहीं लगता।
देखो, जो लोकसभा में कैंडिडेट आए और।
पांच उम्मीदवार हमारे जीते भी और जो उसके रिजल्ट आए, आप उनसे भी ये, ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि कहीं ना कहीं जिनकी मेरिट बनती थी पार्टी ने उनको दिया है टिकट।
दिव्यांशु बुद्धिराजा की तो हमें लगती नहीं कि मेरिट आई होगी, उनको कोई इस दोनों ही विधान Panipat और करनाल में कोई जानता नहीं था, हालांकि वो पंचकुला में एक्टिव थे, गोहाना के रहने वाले थे। तो ये तो बात कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं कि दिव्यांशु बुद्धिराजा सर्वे में नंबर वन आएंगे, उससे तो बड़े बड़े चेहरे Panipat में ही थे।
वो बात आपको जो पंचकुला की बात कही ना आपने, वो विधानसभा तक की बात थी। जहाँ तक लोकसभा की बात थी, दिव्यांशु बुद्धिराजा जी हमारे प्रदेश के युवा के आज भी अध्यक्ष हैं और जब चुनाव लड़े थे उस समय भी अध्यक्ष ही थे। तो जिस व्यक्तित्व में कहीं पार्टी को वेट नजर आएगा तो वो तो सर्वे में अपने आप ही आएगा। अब हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं चौधरी उदयभान जी, तो उनका क्या सर्वे, उनको तो प्रदेश के सभी लोग मानते हैं चौधरी उदयभान जी का होडल कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहाँ उनका जितना प्रभाव है तो उसको तो कहीं चर्चा में लाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, उनका अपना एक सेल्फ स्टेटस एक प्रदेश युवा अध्यक्ष के नाते खुद का है, जिसके कारण पार्टी ने उनको सेलेक्ट किया और चुनाव लड़ा और उसको अंतर को भी उन्होंने कम किया। जो अंतर पिछली बार लोकसभा चुनाव का भाजपा और Congress का था, उस अंतर को उन्होंने घटाया है और मैं समझता हूँ कि ये ठीक सिलेक्शन थी।
कॉलोनियों से हर बार जो है विधायक चुना जाता है Panipat ग्रामीण विधानसभा का, और यही ताकत महिपाल ढांडा की मानी जाती है कि कॉलोनियों में अच्छा वोट बैंक है। कांग्रेसी कितने एक्टिव हैं और कितना रिस्पॉन्स आपको कॉलोनियों में मिल पा रहा है?
जहाँ तक मैं कॉलोनी में डोर टू डोर गया तो काफ़ी लोग तो हमारे हरियाणा के भी हैं जो वहाँ बसे हुए हैं, लेकिन इसके अलावा मैं समझता हूँ कि देश का कोई भी प्रदेश ऐसा नहीं कि जहाँ का व्यक्ति हमारी Panipat ग्रामीण कॉलोनियों में ना हो, क्योंकि कोई बिहार से है, कोई यूपी से है, कोई वेस्ट बंगाल से है, अलग-अलग स्टेटों की जो राजनीति देश में है, जैसे हमारे प्रदेश की भी अलग राजनीति है, तो वो जो प्रभाव कहीं ना कहीं उनके परिवार जिस स्टेट, जैसे अब यूपी की बात आप लें, राजस्थान की लें, जिनकी सरकार वहाँ है या जिन लोगों का जैसा रोल वहाँ रहा, वो प्रभाव भी कहीं ना कहीं काम करता है। इस बात को आप मत कहिए कि भाई स्थानीय विधायक को हरा नहीं सकते, लेकिन उसकी जो सपोर्ट है कहीं ना कहीं उन प्रदेशों से संबंध रखने के कारण है कि जो मतदाता हमारे Panipat ग्रामीण के आज हैं, उनका, उनकी जड़ कहीं दूसरे प्रदेश में है। लेकिन अब मैं ये मानता हूँ कि जैसे मैं डोर टू डोर गया और उन्होंने हमारी कार्यशैली को देखा, हमारे व्यवहार को देखा, हमारी Congress पार्टी की नीतियों को देखा, तो इस बार वो रिजल्ट उसके उलट आएगा। भले लोकसभा में आप कह सकते हैं कि लोकसभा में हमारा फ़र्क काफ़ी था, लेकिन वो फिर व्यक्तित्व के साथ भी ज़्यादा काम होगा। अगर किसी कार्यकर्ता पर जनता का विश्वास है तो मैं समझता हूँ कि उसका वोट ज़्यादा मिलेगा। और जो मैंने घूम के सारे गाँव में भी डोर टू डोर और कॉलोनियों में देखा है, तो आज लगभग कॉलोनियों का एक जो एक जो मतदाताओं की जो सोच है, कहीं ना कहीं इस बात से जुड़ी हुई है भी Congress पार्टी आने वाले समय के लिए ठीक पार्टी भी है और उसकी सरकार बनेगी तो हमें फ़ायदे मिलेंगे। अब जैसे रोज़गार की बात मैंने आपके सामने रखी, भाई कॉलोनियों में कहीं गली पक्की नहीं, कहीं नाली पक्की नहीं, कहीं कम्युनिटी सेंटर नहीं, कहीं शमशान गृह नहीं, कहीं स्कूल नहीं, कहीं पार्क नहीं, कहीं लाइब्रेरी नहीं, ये सब चीज़ें क्यों नहीं और ये किसको करनी होती हैं? सरकार करे। सरकार का काम अच्छे स्कूल देना, सरकार का काम अच्छे हेल्थ सेंटर डिस्पेंसरी बनवाना, सरकार का काम ये शमशान गृह, जो चीज़ें सभी के लिए हैं, सर्व जातियों के लिए, सर्व धर्मों के लिए हैं, वो सारे काम करना सरकार की जिम्मेवारी है। और मैं समझता हूँ कि अब लोगों का मन और विश्वास हो चुका है कि अभी यहाँ से जैसे हम कोशिश में हैं या Congress पार्टी का जो आज Congress पार्टी की हवा है, उसका एक कारण ये भी है कि जो काम प्रदेश के अंदर हमारे आदरणीय सांसद चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने जो किया, जिस तरीके से भागा दौड़ी लगातार आप देख भी रहे होंगे कि जिस दिन से वो 2005 से राजनीति में हैं, मुझे नहीं लगता कि किसी दिन भी वो घर में रहे होंगे, चाहे वो एमपी हैं, चाहे राज्यसभा के एमपी हैं, चाहे आज लोकसभा सांसद हैं। तो इतना काम कहीं ना कहीं कहते हैं ना कि मेहनत रंग ले आती है। आज प्रदेश में Congress पार्टी की हवा के दो ही कारण हैं। एक तो ये कारण कि चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने इतना काम किया लगातार, दूसरा ये भी है कि जो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की 10 साल की जो सरकार थी और जिस तरीके से इन्होंने भी हर ज़िले में जा कर के रैलियाँ की, चौधरी उदय ने की, हमारे बावरिया सब बराबर घूम रहे हैं, तो इन सब चीज़ों का एक ना एक विश्वास लोगों के अंदर पैदा हो गया कि अभी अब जो हालात प्रदेश के हैं, अगर भाजपा से पीछा छुड़ाना तो एकमात्र पार्टी Congress है। तो उन नेताओं के नेतृत्व ने और भाई दीपेंद्र की मेहनत ने आज हम इस मुकाम पर खड़े कि पूरे बहुमत के साथ Congress पार्टी की सरकार प्रदेश में बनेगी।
सत्तर सीटें कह रहे हैं हुड्डा साहब, आएंगी सत्तर?
हुड्डा साहब की बात बिल्कुल सही है, उससे भी दो ऊपर आएंगी, क्योंकि अब वो ये तो है नहीं कि उनको एक एक रिपोर्ट हर कॉन्स्टिट्यूंसी की है। और मैं एक बात और आज आपको कहना चाहता हूँ कि उनका इतना इतना तजुर्बा है राजनीतिक तौर से, जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा का भी, दीपेंद्र हुड्डा का भी इतना ही है कि वो आदमी को देख करके बता देते हैं कि ये कितना स्ट्रोंग है, कितना कमज़ोर है। अब कई लोग सोचते हैं कि भाई मैं ज़्यादा हाजिरियों से या ज़्यादा किसी और बात से कुछ भी ऐसा नहीं होगा, इस बार वो होगा। जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सभी को कह भी दिया। अब पीछे हमारी मीटिंग थी, उस दिन हमारे सांसद चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने भी कह दिया कि भाई टिकट एक इलाके की, एक हलके की एक है, लेकिन ये बात हम विश्वास के साथ कह सकते हैं कि आप सब में से टिकट तो एक को मिलेगी, लेकिन और सब साथियों को भी जो रिस्पेक्ट, जो एक सरकार की तरफ से जो मदद, जो भी होता है, जितना भी, हम आपको एक एमएलए से कम नहीं रहने देंगे और उतना ही सम्मान आपको पार्टी देगी। तो ये सब किस लिए हो रहा है? क्योंकि वो ये समझते हैं कि भाई जब पार्टी के अंदर इतने जोश से काम और लोगों का अब मन बन चुका है तो हम वो बात कहेंगे जो करनी है, और उनको करना भी वही है।
कि अब इतने विश्वास मेरे अंदर क्यों, इतना कॉन्फिडेंस का कारण क्या है? सिर्फ यही कारण है कि जनता की आवाज़ हमारे प्रति पॉजिटिव है और जब वो जनता की आवाज़ हमारे नेताओं के पास जैसे पहुंचती भी और पहुंचेगी भी तो हमें मौका मिलने की सौ परसेंट उम्मीद है।
बीजेपी ने प्रमोशन दे दिया, अब Panipat ग्रामीण में जो है मंत्री दे दिए हैं, तो अगर Congress की सरकार बनेगी तो हुड्डा साहब से डिमांड करेंगे कि इस जो है पद को कायम रखें। अगर Panipat ग्रामीण से Congress का विधायक बनकर आता तो उसको भी मंत्रिमंडल में शामिल किया जाए।
किसी भी पद को मिलने का फ़ायदा आपके पर्सनल व्यक्तित्व से होगा। अगर आप जिसको आपने कोई कुर्सी दी या कोई पद दिया और उसको उस पद की गरिमा को निभाने का या उस पद के प्रयोग करने का समझ कम होगा तो मैं समझता हूँ ना उस पद का कोई फ़ायदा ना उस विधायक बनने का फ़ायदा। तो ये बहुत ज़रूरी ये है कि हुड्डा साहब तो समझते हैं यार एक बात, उनको तो कोई बताने की, हुड्डा साहब को कोई भी बात कहना सूरज को दीवा दिखाना है, तो वो इस बात को समझते हैं कि कौन आदमी कितना कॉम्पिटेंट है और प्रदेश की भलाई में कौन कितनी समझ रखता है, कौन कितना काम कर सकता है, कितनी उसके अंदर कितनी योग्यता है। तो कहीं ना कहीं उनके अपने फैसले सर्वोपरि हैं, वो जो करेंगे सही करेंगे।
जनसंपर्क अभियान आप कर ही रहे हैं, क्या आने वाले समय में कोई बड़ा प्रोग्राम भी लेने वाले हैं?
बड़ा प्रोग्राम तो क्या, अब तो जैसे हमारे नेताओं का आदेश हो हमें कोई दिक्कत नहीं। अगर कल न वो कहें कि कोई ग्रामीण विधानसभा की रैली करो तो हम तैयार हैं। और आपने खुद भी कहा और मुझे भी पता है कि जिस जगह हम बैठे हैं, भाई दीपेंद्र हुड्डा जी जो कि हमारे सांसद हैं, उन्होंने एक बार यहाँ कार्यक्रम करने का मुझे मौका दिया और उस समय जो यहाँ लोगों ने आकर के जो, जो हाजिरी और जिस तरीके का प्यार लोगों ने दिया, मैं समझता हूँ उसका मूल कारण तो चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा ही हैं। लेकिन हम कार्यकर्ता होने की हैसियत में इतना विश्वास मुझे भी है कि वो समर्थन, अगर उन्होंने खुद एक बात कही थी कि भाई ये तो मैंने सिर्फ ये सोच करके समय आज दे रखा था कि भाई कोई चाय जलपान रोटी पानी का प्रोग्राम है, अगर रैली होती तो क्या होता। तो इस भावना से मैं समझता हूँ कि वो इस बात को समझते भी हैं और जानते भी हैं। अगर वो मौका उनके पास समय हुआ और मुझे फिर दोबारा कोई रैली करने का समय दें तो मैं खुश तो हूँ और रैली भी बहुत टॉप की करेंगे, लेकिन ये उनके समय पर आधारित है, वो समय दे पाएंगे नहीं दे पाएंगे।
सरकार बनती है तो मुख्यमंत्री किसे देखना चाहेंगे, दीपेंद्र हुड्डा या भूपेंद्र सिंह हुड्डा?
एक बताओ आप ना तो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की कोई ये बात है कि भाई उनको हम नहीं देखना चाहते, और आपने तो ये वो क्वेश्चन कर दिया कि इसमें तो क्या है, देखो यंग डायनेमिक मैं जैसे कह भी रहा था कि अभी लगातार दीपेंद्र हुड्डा जी ने काम बहुत ज़्यादा किया है और इस प्रदेश में जो आज के जो हालात पैदा हो गए इनमें सबसे मूल कारण चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा हैं और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उदय भान जी और हमारे प्रभारी दीपक बावरिया जी भी, जिन्होंने रैलियां हर ज़िले में हर जगह जा कर के करी, उन्होंने अब धन्यवाद दौरे भी आपने देख रहे होगे लगातार लोकसभा चुनाव के बाद कर रहे हैं। तो अब इसमें तो भाई बात ये, ये फैसला वही बात है, इसमें तो मैं इनकम्पिटेंट हूँ, मैं इतनी बात नहीं कह सकता, लेकिन ये कहते हैं कि एक युवा के अंदर एनर्जी और एक जोश, एक, एक जो हमारी जैसे हम कहते हैं भाई हुड्डा साहब का आपको पता भी होगा दीपेंद्र जी का कि ये तो अमेरिका में थे इन्होंने तो जो आकर के यहाँ जो करिश्मा करके दिखा दिया, तो इसमें तो कोई दोहरा ही नहीं, इस पद के काबिल तो वो भी है।
एस आर के की जगह एस आर बी हो गया, विजेंद्र सिंह भी आ गए हैं, तो क्या कुछ फ़र्क पड़ेगा? वहाँ से भी मुख्यमंत्री की दावेदारी की जाएगी?
देखो, दावेदारी कोई भी कर सकता है, सबका अधिकार है, लेकिन दावेदारी उस नेता की काम करती है जिसको जनता चाहती है। आज जन जन की जुबान पर हुड्डा साहब का नाम है और मैं समझता हूँ कि जिसका नाम है वही नेता है। कोशिश सब करते हैं, लेकिन कोशिश में कामयाब कौन होता है? जिसको जनता चाहती है। तो इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है, कोई भी, वो भी हमारे नेता हैं, प्रदेश के नेता हैं, वो भी पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और इच्छा तो सभी रखते हैं, इच्छा रखना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इच्छा हमारी पूरी राजनीति में तभी होती है जब लोग चाहते हैं।
मतलब वही है कि लोग कहते हैं कि हरियाणा में हुड्डा ही Congress और Congress ही हुड्डा है, वही मूल मंत्र रहेगा।
भाई आज के हालात ये हैं कि भले ही आप राहुल गांधी जी की यात्रा आपने देखी थी,
देखी थी बिल्कुल, साथ में ही रहे थे,
साथ में रहे थे, वो जो उस समय की रैली या जो लोगों का समर्थन, जो भीड़ उमड़ करके आई, तो अब आप उसका श्रेय राहुल गांधी को तो देंगे ही, क्योंकि वो हमारे आदरणीय नेता हैं, वरिष्ठ नेता हैं। लेकिन कहीं ना कहीं आपको ये भी आपको देखने को मिला होगा कि राहुल गांधी जी ने भी इस बात को कहा था कि भाई हुड्डा साहब ने जो ये आज Panipat की रैली है, मैं इसको याद रखने वाली रैली है, मतलब इस इतना समर्थन सर्दी के टाइम में, तो मैं समझता हूँ कि ये सब चीज़ें सही होंगी, सही होगा सब।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो विजेंद्र उर्फ बिल्लू हमारे साथ जुड़े थे और एक लंबा इंटरव्यू हमने उनके साथ किया। तमाम जो है काफ़ी बड़े बड़े सवालों पर हमने उनसे सवाल लिए, जवाब हुए और बड़े खुलकर उन्होंने जवाब दिए। अपने कार्यकाल के बारे में भी उन्होंने बताया और मौजूदा हालात के बारे में भी उन्होंने खूब चर्चा की। और उन्होंने कहा कि अगर हाईकमान से उन्हें बड़ी रैली की जो है आदेश आते हैं तो वो बड़ी रैली भी करके दिखाएंगे। हालांकि इस जगह पर ये पहले ही एक बड़ा कार्यक्रम कर चुके हैं। हालांकि चाय के लिए वो निमंत्रण हुआ था, दीपेंद्र हुड्डा को बुलाया था, लेकिन एक रैली के रूप में ही वो कार्यक्रम रहा था। काफ़ी संख्या में लोग यहाँ पर पहुँचे थे और दावेदारी बड़ी ज़बरदस्त जो है विजेंद्र और बिल्लू ने पेश की थी और वही दावेदारी आज भी कायम है। और कह रहे हैं कि वो सबसे बड़े दावेदार इस ग्रामीण विधानसभा में हैं और अगर हुड्डा साहब उन पर विश्वास करते हैं, उन पर आस्था जताते हैं तो वो ये सीट जीत कर जो है Congress की झोली में डालने का काम करेंगे। सहयोगी के साथ सचिन शर्मा, Punjab Kesari टीवी, Panipat.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।